सारे फैंस बेसब्री से इंतजार कर रहे थे आईपीएल दो हज़ार चौबीस के फाइनल मुकाबले को देखने के लिए, तो फाइनली आ गया भाई। Kolkata Knight Riders versus Sunrisers Hyderabad ये मुकाबला खेला जाने वाला है। तो सबसे पहले मैं चाहूंगा इस वीडियो पे फटाफट से आप लोग लाइक कर दें और आज के इस मैच में कौन सी टीम आपका फेवरेट है कमेंट सेक्शन में सबसे पहले लिखो भाई, बताओ हमें ताकि हमें पता चले कि कितने केकेआर फैंस हैं और कितने सनराइजर्स हैदराबाद के लवर्स हैं। मैं जानना चाहता हूं, जल्दी से कमेंट करना स्टार्ट कर दो और लाइक जरूर से इस वीडियो पे करना भाई। सबसे पहले देखना यह बनता है कि चेपॉक का ये स्टेडियम आज के इस मैच में कैसा बिहेवियर करने वाली है, क्योंकि सब कुछ सारा दारोमदार पिच के कंडीशन के ऊपर है। फाइनली मैं एक एक करके बताने वाला हूं आज का ये चेपॉक का स्टेडियम का बिहेवियर क्या रहने वाला है। उसके बाद सारे खिलाड़ियों का डेप्थ एनालिसिस करके आया हूं और आपको बताने वाला हूं कि कौन सा खिलाड़ी इसमें चलने वाला है और कौन फ्लॉप जाने वाला है। सारे प्लेयर जो बड़े बड़े प्लेयर हैं सब लोग भर भर के लेके जाएंगे, लेकिन उनमें कौन से प्लेयर हैं जो फ्लॉप हो सकते हैं, कौन फाइनली इस मैच में अच्छा परफॉर्म करने वाले हैं, सब कुछ एक एक करके बताऊंगा। उससे पहले जैसा कि मैंने कहा फटाफट से इस वीडियो को लाइक कर दो और अपने दोस्तों में दबा के शेयर कर दो भाई, ताकि ये वीडियो जल्दी से वायरल हो जाए। तो चलो हम देख लेते हैं। जैसा कि मैंने बताया ये match M Chidambaram stadium Chennai के अंदर खेला जाने वाला है छब्बीस मई साढ़े सात बजे शाम को, यानी कि कल ये मैच शाम को साढ़े सात बजे खेला जाने वाला है। अब हम चलते हैं और आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले यहां पर प्लेइंग इलेवन आपके सामने है और यहां पर हम देखेंगे कि कितने कॉमन प्लेयर हैं, चूंकि यहां पर सारे ग्रैंड लीग जीतने वाले और ग्रैंड लीग को खेलने वाले लोग हैं। तो मैं फाइनली ग्रैंड लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको बताने वाला हूं कि ग्रैंड लीग अगर जीतना है आपको, ग्रैंड लीग में अच्छी विनिंग करनी है, अच्छे रैंक को अचीव करना है, तो सबसे पहले कॉमन प्लेयर को ढूंढना होगा जो ज्यादातर लोग अपनी टीम में कंसीडर कर रहे हैं। क्योंकि आपको लाखों लाख लोगों को पीछे रखना है ना, तो आपको ऐसे खिलाड़ियों को ढूंढ करके फाइनली उस पर एनालिसिस करके कौन सा खिलाड़ी चलने वाला है और कौन फ्लॉप जा सकता है वो आपको ढूंढना पड़ेगा, तभी आप एक अच्छी यूनिक टीम बना पाओगे। तो आज फाइनली बताने वाला हूं। देखो यहां पर कोलकाता नाइट राइडर्स की तरफ से कितने खिलाड़ी कॉमन होने वाले हैं आपके सामने मैं रखने जा रहा हूं। तो देखो यहां पे सुनील नारायण कॉमन प्लेयर आपको दिखेंगे, वहीं पे वेंकटेश अय्यर भी कॉमन प्लेयर दिखेंगे, उसके बाद श्रेयस अय्यर भी कॉमन दिखेंगे। अब आ जाओ यहाँ पे आंद्रे रसल कॉमन प्लेयर दिखेंगे, उसके बाद मिचेल स्टार्क कॉमन प्लेयर दिखेंगे। अब ये पांच ऐसे खिलाड़ी हैं ना, पांच छह ऐसे खिलाड़ी, वैसे वरुण चक्रवर्ती को भी लोग अपनी टीम में कंसिडर करेंगे, उसके बाद यहाँ पे रहमान गुरबाज भी है, लेकिन पांच जो है ना, पांच ये खिलाड़ी ऐसे जिनको लोग सत्तर परसेंट से लेकर के ना भाई अस्सी परसेंट तक अपनी टीम में कंसीडर कर रहे हैं। तो क्या ये खिलाड़ी आज चलने वाले हैं, अच्छा परफॉर्म करने वाले हैं और किस कंडीशन में करने वाले हैं, सब कुछ एक एक करके बताऊंगा। किस खिलाड़ी को ड्रॉप करना है और जो कम सिलेक्शन वाला खिलाड़ी है क्या वो आज अच्छा परफॉर्म करने वाले हैं और कौन करने वाला है वो भी आपको बताऊंगा। अब इधर आते हैं सनराइजर्स हैदराबाद की तरफ से, तो यहाँ पे ट्राविस हेड आपको कॉमन नजर आएगा, वहीं पे अभिषेक शर्मा भी कॉमन नजर आएगा, राहुल त्रिपाठी कॉमन नजर आएगा, नीतीश कुमार रेड्डी भी कॉमन नजर आएगा, हेनरिच क्लासेन भी कॉमन नजर आएगा। उसके बाद यहां पर पेट कॉमेंट्स कॉमन नजर आएंगे। तो ये ये छह खिलाड़ी ऐसे हैं ना भाई, और ये टॉप फाइव आप देख रहे हो ना, ये टॉप फाइव आपको कॉमन नजर आने वाले। तो क्या ये पांचों का पांच लगातार आज के इस मैच में चलने वाला है, अच्छा परफॉर्म करने वाला है? फाइनली आपको बताऊंगा कि इसमें कौन फ्लॉप जा सकता है, किस कंडीशन में किसको लेना है, सब कुछ एक एक करके बताऊंगा। बाकी के जो कम सिलेक्शन वाले खिलाड़ी हैं क्या उनके ऊपर फोकस करना है या नहीं, ये भी आपको बताऊंगा, क्योंकि ये सबसे ज्यादा मैटर करता है। अगर ग्रैंड लीग को आपको जीतना है ना, तो ये जो कम सिलेक्शन वाले खिलाड़ी है ना, इनको ढूंढना पड़ेगा कि ये इस इनमें से कौन ऐसा खिलाड़ी है जो आज के मैच में अच्छा परफॉर्म करने वाला है। उनको ढूंढ करके ना भाई आपको अपने ग्रैंड लीग की टीम में रखना होगा, तभी आप ग्रैंड लीग को अच्छे रैंक तक पहुंचा सकते हो। तो चलो सब कुछ एक एक करके मैं आज आपको बताने वाला हूं। अब चलते हैं सीधा हम पिच का एनालिसिस करते हैं। चेपॉक का ये स्टेडियम होने वाला है, अब इसका एनालिसिस एक एक करके करते हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये पिच भाई बॉलर्स के मुफीद माना गया है, मतलब कि यहां पर बॉलर्स को ज्यादा एडवांटेज मिलता है। लेकिन क्या आज के मैच में बल्लेबाजों को एडवांटेज मिलने वाला है? बल्लेबाजों को यहां पर आ, अच्छा स्कोर बल्लेबाज करते हुए दिखेंगे, ये आपको एक एक करके बताऊंगा। बल्लेबाज यहां पे भारी पड़ने वाला है या फिर बॉलर्स यहां पे भारी पड़ने वाले हैं, यहां पर पेसर ज्यादातर विकेट से लेकर जाएंगे या फिर स्पिनर, सब कुछ एक एक करके बताऊंगा। तो सबसे पहले हम जानेंगे दोस्तों ये जो इस जो मतलब ग्राउंड का जो एवरेज स्कोर है वो है एक सौ साठ। वहीं पे बात करें हाईएस्ट स्कोर तो सी एस के का दो सौ छियालीस रन पे पांच विकेट, लोएस्ट स्कोर आर सी बी का सत्तर रन पे दस विकेट। और पिच कंडीशन की बात करें तो पिछले रिकॉर्ड के अकॉर्डिंग बैलेंस यहां पे बताया गया, लेकिन क्या रहने वाला है वो आगे फाइनली मैं आपको बताने वाला हूं। अब बात कर ले इस ग्राउंड पे टोटल I P L के जो मैचेस खेले गए भाई एक सौ अड़तीस मैचेस खेले गए। वहीं पे बैटिंग फर्स्ट करने वाले ने बहत्तर मैचेस को विन किया, वहीं बैटिंग सेकंड करने वाले ने चौंसठ मैचेस को विन किया, दो मैच नो रिजल्ट पे था। अब एक नजर यहां पे स्कोरिंग पैटर्न पे आप डालोगे तो देखोगे डेढ़ सौ से नीचे बावन बार बना है और एक सौ पचास और एक सौ उनहत्तर के बीच में इकतालीस बार, वहीं पे एक सौ सत्तर और एक सौ नवासी के बीच में तेईस बार और एक सौ नब्बे से ऊपर दो बार। तो क्या यहां पर सबसे पहले आपको यह जानना जरूरी है और ये आप जानना चा, चाह रहे होगे कि भाई यहां पर जो भी टीम टॉस जीतेगी वो फर्स्ट बैटिंग करना पसंद करेगी या फर्स्ट बॉलिंग। तो मैं आपको बता दूं यहां पे आप देख रहे हो फर्स्ट बैटिंग करना यहां पर ज्यादा एडवांटेज है, लेकिन पिछले कुछ मैचों को देखते हुए आ, आप यहां पे अगर एनालिसिस करेंगे तो आपको यहां पे लगेगा कि इस ग्राउंड का जो कुछ मैचों का पिच बिहेवियर है वो कहीं ना कहीं बैटिंग सेकंड करने वाले को यहां पर एडवांटेज मिला है। क्यों मिला है? क्योंकि ड्यू फैक्टर के कारण, ठीक है ना। अब हम यहां पे यह समझने वाले हैं क्या आज के मैच में ड्यू फैक्टर रहने वाला है वो आपको बताने वाला हूं। तो सबसे पहले यहां पर बैटिंग फर्स्ट करने वाले को एडवांटेज है। अब यहां पर जानना जरूरी है कि जो भी टीम टॉस जीतेगी फर्स्ट बैटिंग करना पसंद करेगी या सेकेंड बैटिंग। तो मैं आपको बता दूं फर्स्ट बैटिंग करना पसंद करेगी। क्यों करना पसंद करेगी? क्योंकि अभी तक का जो रिपोर्ट है ना, चेपॉक के स्टेडियम के ऊपर बादल मंडरा रहा है भाई, और कल भी बादल मतलब आसमान में रहने की उम्मीद है, तो हो सकता है। अब टाइमिंग मैं आपको बता दूं, सात बजे ये मैच खेला जाने वाला है, तो सात बजे बादल रहने के आसार हैं ऊपर। तो बादल छाए रहने के कारण आपको ओस कम गिरेगा, मतलब कि ड्यू फैक्टर वहां पे नहीं होगा, इसलिए कहीं ना कहीं वहां पर बॉलर्स भारी पड़ सकते हैं सेकेंड इनिंग के लिए। ये चीज आपको ध्यान में रखना है, इसलिए बैटिंग फर्स्ट करना पसंद करेगी टीम, ठीक है। तो ये चीज आपका क्लियर हो गया। उसके बाद हम यहां पर बात करेंगे कि ये पिच बैटिंग फ्रेंडली रहने वाला है या फिर बॉलिंग फ्रेंडली। तो मैं आपको बता दूं ये पिच बैलेंस ही रहने वाला है, जहां पर बॉलर्स और बैट्समैन को दोनों एडवांटेज दोनों को एडवांटेज मिल सकता है। अब हम चलते हैं, अब किस कंडीशन में किसको लेना है सब कुछ एक एक करके मैं आपको बताने वाला हूं। सबसे पहले तीन मैचों का यहां पर लेखा जोखा देखेंगे और यहां पे बहुत कुछ आपको समझ में आएगा, ठीक है ना। तो देखो यहां पर चौबीस मई दो हज़ार चौबीस को मैच हुआ था, सनराइजर्स हैदराबाद एक सौ अभी अभी हाल फिलहाल जो मैच हुआ था ना क्वालिफायर टू, तो सनराइजर्स हैदराबाद एक सौ पचहत्तर रन यहां पर बनाई थी, एक सौ पचहत्तर रन यहां पर बनाई थी। वहीं पर राजस्थान एक सौ उनचालीस रन पे ढेर हो गई। और यहां पर हुआ क्या था, राजस्थान टॉस जीत करके ना फर्स्ट बॉलिंग करना पसंद की, फर्स्ट बॉलिंग करना पसंद की। क्योंकि यहां पर ड्यू फैक्टर का मामला था, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, ड्यू गिरा नहीं, तो कहीं ना कहीं यहां पे सनराइजर्स हैदराबाद डिफेंड करते हुए मैच को विन कर गई। अब देखो यहां पे फर्स्ट इनिंग में कितने विकेट्स गिरे, आठ, और सेकंड इनिंग में सात विकेट, टोटल यहां पे पंद्रह विकेट्स गिरे थे भाई। उसके बाद यहां पे दस विकेट पेसर के खाते में और पांच विकेट स्पिनर के खाते में। अब आ जाओ यहां पे बारह मई दो हज़ार चौबीस की बात कर ले, राजस्थान और सी एस के के बीच मैच हुआ। राजस्थान फर्स्ट बैटिंग करते हुए एक सौ इकतालीस रन का टारगेट दिया, वहीं पे सी एस के चेस कर लिया एक सौ पैंतालीस रन बना करके, तो ये चेसिंग पावर विकेट था। वहीं पे फर्स्ट इनिंग में यहां पर पांच विकेट गिरे और सेकंड इनिंग में चार, टोटल यहां पे नौ ही विकेट गिरे थे। पेसर के खाते में छह और स्पिनर के खाते में तीन। हालांकि यहां पे दस विकेट गिरे थे, एक रन आउट हुआ था। अब यहां पे आ जाओ, देखो एक मई दो हज़ार चौबीस को सी एस के और पंजाब के बीच मैच हुआ। सी एस के फर्स्ट बैटिंग करते हुए एक सौ बासठ रन बनाया, वहीं पे पंजाब ने एक सौ तिरसठ रन बना करके मैच को चेस कर लिया। तो यहां भी चेसिंग पावर मतलब चेस करते हुए टीम ने मैच को विन किया। तो आपने देखा कि यहां पर दो मैच चेस करते हुए जीता गया और एक ही मैच डिफेंड करते हुए बैटिंग फर्स्ट करते हुए जीता गया था, ठीक है ना। अब देखो यहां पे फर्स्ट इनिंग में कितने विकेट्स गिरे, छह, और सेकंड इनिंग में यहां पर तीन, टोटल यहां पर नौ ही विकेट गिरे। पेसर के खाते में यहां पर पांच और स्पिनर के खाते में चार। आ जाओ, तो यहां पे एक चीज आपने नोटिस किया होगा, जैसा कि मैंने पीछे बताया आपको कि यहां पर पिछले इस ग्राउंड का जो बिहेवियर कुछ मैचों से रहा है वो सेकेंड बैटिंग का रहा है, ठीक है ना, सेकेंड बैटिंग का। चूंकि यहां पे ड्यू फैक्टर कहीं ना कहीं वर्क करता था, लेकिन अब चूंकि आसमान में बादल रहने के कारण हो सकता है कि ड्यू फैक्टर ना रहे। अगर ये कंडीशन रहा तो जो भी टीम टॉस जीतेगी ना बैटिंग फर्स्ट करना पसंद करेगी। अब एक चीज यहां पर देखा, ज्यादातर विकेट्स यहां पर पेसर लेकर गए हैं, ठीक है ना, स्पिनर को भी विकेट्स मिले हैं लेकिन कम विकेट्स मिले हैं। हालांकि यहां पर चेपॉक का जो स्टेडियम है ना, स्पिनर के मुफीद हमेशा रहा है, लेकिन अब पिछले कुछ मैचों से यहां पर पिच का कुछ ऐसा बिहेवियर हो गया है कि यहां पर पेसर ज्यादातर विकेट से लेकर जा रहे हैं। अब आगे बढ़ते हैं। आगे दोस्तों बढ़ने से पहले दोस्तों रिक्वेस्ट है आपसे, अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो। नीचे लाल बटन आपको दिख रहा होगा, क्योंकि इस चैनल पे लाखों लोग फायदा उठा रहे हैं तो आपको पीछे नहीं रहना। और वैसे भी सामने वर्ल्ड कप है तो आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल चैनल है। मैं यहां पर आपको सारे इंफॉर्मेशन ला के देता हूं, एक एक पॉइंट पे हम बात करते हैं किस कंडीशन में किसको लेके जाना है। तो ये चैनल बहुत इंपॉर्टेंट है, जरूर से सब्सक्राइब करना और साथ में बेल आइकन को जरूर से ऑल पे सेट करना ताकि टाइमली आपको नोटिफिकेशन मिल जाए हमारे वीडियो का, ठीक है ना। उसके बाद साथ में आपको TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन कर लेना है, लिंक डिस्क्रिप्शन में और फर्स्ट कमेंट में टॉप पे पिन किया हुआ मिल जाएगा। क्योंकि TELEGRAM CHANNEL पे सब कुछ मैं फ्री में देता हूं, एक भी पैसा आपका नहीं लगने देता, तो ये सब कर लो। चलो अब यहां पे हम देख लेते हैं bowling stats of last three matches. देखो यहां पर पिछले तीन मैचों की हम बात करें इस ग्राउंड पे तो पेसर को टोटल इक्कीस विकेट्स मिले, फर्स्ट इनिंग में पंद्रह और सेकंड इनिंग में छह। फर्स्ट इनिंग में यहां पर पेसर बहुत ही ताबड़तोड़ विकेट्स लेकर जाते हैं भाई। स्पिनर्स की बात करें तो देखो यहां पे बारह विकेट्स मिले स्पिनर को, फर्स्ट इनिंग में चार और सेकंड इनिंग में आठ। तो यहां पर सेकंड इनिंग में स्पिनर अच्छे खासे विकेट से लेकर जाते हैं, ये चीज ध्यान में रखना, पेसर फर्स्ट इनिंग में और स्पिनर सेकंड इनिंग में। अब आप आप ये सोचोगे जो फर्स्ट बैटिंग करेगा तो उसके तो ज्यादा विकेट्स गिरेंगे भाई, पेसर ज्यादातर विकेट्स लेके जाएंगे। हाँ लेके जाते हैं, विकेट्स गिरते हैं, लेकिन नीचे वाले जो खिलाड़ी है ना भाई वो कहीं ना कहीं मिडिल ऑर्डर वाले ना अच्छा परफॉर्म करके जाते हैं। तो ये चीज आपको आगे मैं आपको बताऊंगा कि कैसे लॉजिकल तरीके से आपको टीम क्रिएट करना है। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं और हम यहां पर देखेंगे आ, ये ये तो देखने का कोई मतलब नहीं बनता चूंकि फाइनल मैच है। अब देखो हेड टू हेड रिकॉर्ड्स की बात कर लें, केकेआर और एसआरएच जब सत्ताईस मैचों में पिछले आमने सामने हुई तो यहां पर देखो केकेआर ने अट्ठारह मैचेस को विन किया, वहीं पे सनराइजर्स हैदराबाद ने सिर्फ नौ मैचेस को विन किया। चूंकि सनराइजर्स हैदराबाद भाई पिछले रिकॉर्ड के अकॉर्डिंग बहुत ही आ, मतलब पलड़ा नीचे है। आप देख सकते हो केकेआर का पलड़ा यहां पर भारी है, तो केकेआर का कहीं ना कहीं यहाँ पे आ, पलड़ा भारी है। और लास्ट सीजन में दो मैच हुआ था, एक मैच केकेआर ने विन किया और एक मैच सनराइजर्स हैदराबाद ने विन किया। अब आगे बढ़ते हैं, आगे हम देख लेते हैं, यहां पर हम बात करने वाले हैं लास्ट मैच जो इन दोनों टीमों के बीच में हुआ है इक्कीस मई दो हज़ार चौबीस को अहमदाबाद के अंदर। तो सनराइजर्स हैदराबाद फर्स्ट बैटिंग करते हुए आपने यहां पे देखा एक सौ उनसठ रन का टारगेट दिया दस विकेट के नुकसान पे। वहीं पे केकेआर ने एक सौ चौंसठ रन बना करके इस मैच को तेरह ओवर में ही जीत लिया था आठ विकेट से, ठीक है ना। अब देखो इस मैच में सनराइजर्स हैदराबाद की तरफ से अभिषेक शर्मा ने तीन ही रन बनाया और राहुल त्रिपाठी पचपन रन, उसके बाद हेनरिच क्लासन ने बत्तीस और पेट कमिंस यहाँ पे तीस रन एक विकेट, टी नटराजन एक विकेट। कोलकाता की तरफ से यहाँ पे आप देखेंगे तो कोलकाता की तरफ से भाई यहाँ पर सुनील नारायण ने इक्कीस रन एक विकेट, उसके बाद वेंकटेश अय्यर इक्यावन रन नाबाद, श्रेयस अय्यर अंठावन रन नाबाद, मिचेल स्टार्क यहाँ पे तीन विकेट लेके गया था। उसके बाद वरुण चक्रवर्ती और हर्षित राणा और रसल एक एक विकेट लेकर गया था। तो इन खिलाड़ियों के ऊपर भी आप नजर बना के रख सकते हो, ये खिलाड़ी भी आपको अच्छे परफॉर्म परफॉर्म करके फिर से दे सकते हैं। अब आगे बढ़ते आगे बढ़ते और यहां पर विकेट कीपर सेक्शन में हम देखने वाले हैं। देखो यहां पर विकेट कीपर सेक्शन की हम बात करें दोस्तों ना, तो रहमान गुरबाज आपको कोलकाता की तरफ से खेलते हुए दिखेंगे। आप परफॉर्मेंस पे नजर डालेंगे तो देखेंगे तेईस छः तीन जीरो इस तरह से भाई, कोई खास नहीं है भाई, कोई खास नहीं है। थोड़ा कलर यहाँ पर चेंज कर लूँ, देखो यहाँ पर सात का एवरेज है, बहुत ही बेकार है, वेन्यू पे भी अच्छा रिकॉर्ड नहीं है, तो मैं तो कांटा मारूंगा, लेकिन आपको कैसे लेके जाना है वो फाइनली मैं बताने वाला हूँ। हैदराबाद की तरफ से भाई, हैदराबाद की सबसे हेनरिच क्लासेन खेलता हुआ दिखेगा, लगातार ड्रीम टीम का हिस्सा बन रहा है, पचपन का एवरेज है हेड में, उसके बाद उनतीस का एवरेज है वेन्यू पे, इंपॉर्टेंट रहेगा, दोनों इनिंग्स के लिए आप लेके जा सकते हो। अब यहां से कितने खिलाड़ी लेके जा सकते हो, तो ज्यादातर टीमों पर एक खिलाड़ी लेके जाना, बाकी आप दो को भी ट्राई कर सकते हो। अब रहमान गुरबाज को कब ट्राई करना है, रहमान गुरबाज को आप सेकेंड इनिंग के लिए ट्राई कर सकते हो। मुझे लगता है कि सेकेंड इनिंग में जब बैटिंग आए कोलकाता की तो ज्यादा बेटर रहेगा रहमान गुरबाज, अदरवाइज आप फर्स्ट इनिंग के लिए ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। और रहमान गुरबाज को ऐसे भी आप ड्रॉप करते हो तो हेनरिच क्लासन को क्लासन को दोनों कंडीशन में आप लेके जा सकते हो, और मेरा फेवरेट यहाँ पे हेनरिच क्लासन ही होने वाला है। अब आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर हम देख रहे थे बैटिंग सेक्शन में भाई, ये सेक्शन भी समझना बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पर कोलकाता की तरफ से आप देखेंगे चार खिलाड़ी आपको खेलते हुए नजर आएंगे। यहां पर देखोगे वेंकटेश अय्यर, उसके बाद श्रेयस अय्यर, नीतीश राणा और रिंकू सिंह, ये चार खिलाड़ी ना आपको खेलते हुए नजर आएंगे। अब देखो वेंकटेश अय्यर की बात करें तो भाई लगातार अच्छा कर रहा है भाई, बंदा ठीक ठाक है। यहाँ पे हालांकि हेड में अच्छा रिकॉर्ड नहीं है, चूंकि पिछड़ा है भाई, एक ही मैच तो अभी तक खेला हुआ है इसके साथ, तो अभी बहुत अच्छे टच में है और वेन्यू पे भी आप देखेंगे तो कोई खास रिकॉर्ड नहीं है, लेकिन इंपॉर्टेंट रहेगा, मैच में अच्छा कर सकता है भाई। श्रेयस अय्यर की बात करें अंठावन नाबाद पिछले मैच में खेला, यहाँ पर चौंतीस का एवरेज है, अट्ठाईस का एवरेज है, ये, ये भी बंदा ठीक ठाक परफॉर्म करके दे सकता है। उसके बाद नीतीश राणा की बात करें तो भाई नीतीश राणा देख सकते हो तेईस रन, तैंतीस रन, नौ रन, दो विकेट इस तरह से, चौंतीस का एवरेज है यहाँ पे, सोलह मैच में जीरो विकेट है। उसके बाद पैंतालीस का एवरेज है वेन्यू पे, इंपॉर्टेंट रह सकता है, लेकिन सारे इंपॉर्टेंट है, लेकिन किसको लेके जाना फाइनली बताऊंगा। यहाँ पर रिंकू सिंह भी इस मैच में अच्छा परफॉर्म करके दे सकता है। अब देखो हैदराबाद की तरफ से हम बात करें, देखो सब कुछ एक एक करके मैं आपको बताऊंगा, टेंशन आपको लेने की जरूरत नहीं है भाई, टेंशन लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। देखो यहां पर मैं बात कर लूं थोड़ा सा यहाँ पे एक मिनट यार, मैं थोड़ा सा इसको ऊपर कर लूं ताकि आसानी हो आपको समझने में और अब मुझे समझाने में। देखो ट्राविस हेड और अभिषेक शर्मा, राहुल त्रिपाठी, अब्दुल समद, ये चार खिलाड़ी आपको नजर आएंगे खेलते हुए हैदराबाद की तरफ से बैटिंग सेशन में। अब देखो ट्राविस हेड की बात करें तो चौंतीस रन पिछले मैच में, उससे पहले लगातार दो मैचों में फ्लॉप हुआ था, यहाँ पे पचहत्तर का एवरेज है। इस मैच में धमाकेदार पारी खेल सकता है भाई ट्राविस हेड, बहुत ही तगड़ा खेल सकता है। अभिषेक शर्मा भी इस मैच में अच्छा कर सकता है, क्योंकि पिछले मैच में आपने देखा बैटिंग से पॉइंट्स नहीं दिया तो बॉलिंग से बहुत ही तगड़ा पॉइंट्स दिया था। उसके बाद यहाँ पे अठारह, हालांकि यहाँ पे रिकॉर्ड अच्छा नहीं है, लेकिन फिर भी दोनों खिलाड़ी ताबड़तोड़ बैटिंग कर सकता है। राहुल त्रिपाठी भी आपको वन डाउन पे अच्छा खेल सकता है, वहीं पे अब्दुल समद कब किस कंडीशन में लेना है वो भी आपको बताऊंगा। देखो यहां पर मैं आपको बता दूं कितने खिलाड़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, तीन से चार का कॉम्बिनेशन आप रख सकते हो। अब देखो यहां पर फेवरेट कौन रहेगा, देखो कोलकाता की अगर फर्स्ट बैटिंग आती है ना तो वेंकटेश अय्यर को दोनों इनिंग्स के लिए आप ट्राई करना, लेकिन श्रेयस अय्यर को फर्स्ट बैटिंग के लिए ट्राई करना। उसके बाद नीतीश राणा को भी आप फर्स्ट बैटिंग में ट्राई कर सकते हो। अब देखो सेकेंड इनिंग के लिए आप रिंकू सिंह को भी ट्राई कर सकते हो। अब यहाँ पे हैदराबाद की तरफ से बात करें, ट्राविस हेड और अभिषेक शर्मा दोनों इनिंग्स के लिए आप रख सकते हो। राहुल त्रिपाठी को फर्स्ट इनिंग में ट्राई करना, सेकेंड इनिंग के लिए कुछ टीमों पर ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो, अदरवाइज राहुल त्रिपाठी भी आपके लिए एक मस्ट है पिक रह सकता है। वहीं पे अब्दुल समद की बात करें, अब्दुल समद को तब ट्राई करना जब ऊपर से इन टॉप थ्री में से ना एक खिलाड़ी को अगर आप ड्रॉप करते हो तो अब्दुल समद को लेके जा सकते हो। अब देखो यहां पर मेरा फेवरेट कौन रहने वाला है, वेंकटेश अय्यर मेरा फेवरेट इस मैच में रहने वाला, उसके बाद नीतीश राणा मेरा फेवरेट रहने वाला है, उसके बाद यहां से ट्राविस हेड मेरा फेवरेट है, अभिषेक शर्मा मेरा फेवरेट है। ये चार खिलाड़ी मेरे फेवरेट है। बाकी आप अपने हिसाब से खिलाड़ियों को अपनी टीम में कंसिडर कर सकते हो। अब यहां पे ऑलराउंडर सेक्शन की आप बात करें तो कोलकाता की तरफ से दो खिलाड़ी खेलते हुए नजर आएंगे, सुनील नारायण और आंद्रे रसल। ये दो खिलाड़ी ये दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला और इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाला इस मैच में। दोनों को लेके जाना भाई, छोड़ना मत, चाहे फर्स्ट इनिंग हो या सेकंड इनिंग, दोनों में आप ट्राई कर सकते हो। हैदराबाद की तरफ से बात करें नीतीश कुमार रेड्डी और शाहबाज अहमद। शाहबाज अहमद क्या गजब यार, पीछे मैच में गजब खेल गया भाई, अट्ठारह रन भी बनाया नाबाद, उसके बाद तीन विकेट भी लेके गया। तो क्या भाई ऐसे खिलाड़ी कैप्टन कैप्टनसी पारी खेल के गया भाई, तो क्या आज के मैच में भी ऐसा कुछ हो सकता है भाई? तो स्पिनर को कहीं ना कहीं विकेट्स मिलते हैं और शाहबाज अहमद ऑर्थोडॉक्स बॉलर है, कहीं ना कहीं आपको विकेट से लेके दे सकता है, लेकिन शर्त यह है कि वैसा सिचुएशन बने और वो भी सेकेंड इनिंग में अगर बॉलिंग आती है हैदराबाद की तो आप अपनी टीम में कंसिडर करना एक आध टीम पे, अदरवाइज आपको रखने की जरूरत नहीं है। नीतीश कुमार रेड्डी को आप रख सकते हो फर्स्ट इनिंग में, जब हैदराबाद की बैटिंग है उस कंडीशन में ज्यादा बेटर रहेगा, अदरवाइज सेकेंड इनिंग के लिए आप ड्रॉप करने का भी रिस्क ले सकते हो। अब यहां पर कितने खिलाड़ी आपको लेके जाना है, दो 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 से तीन का कॉम्बिनेशन यहां पर रख सकते हो आ, बड़े शौक से, लेकिन मुझे लगता है कि यहां पर आप आ, दो खिलाड़ी या हाँ तीन भी रख सकता है भाई ड्रीम टीम में, ठीक है ना। लेकिन सुनील नारायण यहाँ मेरा फेवरेट रहने वाला है और आंद्रे रसल फेवरेट रहने वाला, बाकी इन दोनों में से किसी एक को मैं फेवरेट बनाऊंगा, ठीक है ना। चलो अब आगे बढ़ते हैं, आगे बॉलिंग सेक्शन में आ जाते हैं। ये सेक्शन बड़ा ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहां पर विकेट्स भी अच्छे खासे गिरते हैं। जब आपने देखा कि पिछले मैचों में पंद्रह पंद्रह विकेट्स गिरे हैं भाई दोनों इनिंग्स में। तो यहां पर देखो कोलकाता की तरफ से चार खिलाड़ी नजर आएंगे खेलते हुए, वैभव अरोड़ा, मिचेल स्टार्क, हर्षित राणा और वरुण चक्रवर्ती। ये ना आ, चार खिलाड़ी आपको खेलते हुए नजर आएंगे। वैभव अरोड़ा की बात करें, एक wicket, zero wicket, zero wicket, तीन में तीन विकेट है, उसके बाद दो मैच में तीन विकेट है। यहां पर वैभव अरोड़ा इस मैच में अच्छा कर सकता है, वो भी कब, जब फर्स्ट इनिंग में कोलकाता की बॉलिंग आए। मिचेल स्टार्क दोनों इनिंग्स के लिए आप ट्राई कर सकते हो, पांच में छह विकेट है, दो में तीन विकेट है इस ग्राउंड पे। हर्षित राणा की बात करें तो हर्षित राणा पिछले चार मैचों से लगातार अच्छा कर रहा है, तो इस मैच में मुझे लगता है कि विकेट लेस रह सकता है, लेकिन फिर भी अगर आप ट्राई आपको करना है तो कोलकाता की फर्स्ट बैटिंग आए तो ही ट्राई करना, अदरवाइज छोड़ के जाना। अब उसके बाद यहाँ पे बात करें वरुण चक्रवर्ती की, भाई दोनों इनिंग्स में लेके जा सकते हो, ये बंदा कुछ और ही अलग ही बंदा है, अलग लेवल का बंदा है।
कहीं ना कहीं विकेट्स आपको लेके दे ही सकता है, ड्रीम टीम का हिस्सा बन सकता है। अब बात करें हैदराबाद की तरफ से, पैट कमिंस, भुवनेश्वर कुमार, जयदेव उनादकट और टी नटराजन, ये चार खिलाड़ी नजर आएंगे खेलते हुए। पैट कमिंस की बात करें, ये बंदा भी ड्रीम टीम में रहता ही है भाई, ठीक है ना, कंगारू है भाई, कहीं ना कहीं आपको ड्रीम टीम में बनता हुआ दिख सकता है। वैसे भी फाइनल मैच है, पूरी जान लगा देगा ये बंदा, ठीक है ना। भुवनेश्वर कुमार की बात करें भाई, लगातार तीन मैचों से फ्लॉप हो रहा है, तो इस इस मैच में क्या विकेट लेके जा सकता है? बिल्कुल लेके जा सकता है भाई, पिछले तीन मैचों से फ्लॉप हो रहा है तो मौका तो मिलेगा भाई, जरूर से विकेट ले लेके दे सकता है आपको। जयदेव उनादकट भी पिछले तीन मैचों से विकेट नहीं ले रहा है, नजर बना के रखना। टी नटराजन आपको इस मैच में इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है। नौ में पंद्रह विकेट है, देख सकते हो, नौ मैच में पंद्रह विकेट लेके गया हेड टू हेड में, ठीक है ना, इंपॉर्टेंट रह सकता है आपके लिए। और वेन्यू पे भी विकेट लिया हुआ है तो कहीं ना कहीं बेटर रहेगा। अब देखो यहां पर कितने खिलाड़ी लेके जा सकते हो, तो मुझे लगता है इस मैच में चार से पांच का कॉम्बिनेशन रख सकते हो ग्रैंड लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से। वैसे आप तीन भी रख सकते हो स्मॉल लीग में, लेकिन मुझे लगता है कि यहां से पांच खिलाड़ी भी आप उठाते हो ना, तो मुझे लगता है कि बड़ा ही आसान होगा ड्रीम टीम में रहना। अगर चूंकि यहां से बहुत कम लोग खिलाड़ियों को अपनी टीम में कंसिडर कर रहे हैं और ग्रैंड लीग की टीम ही वैसी बनानी होती है जहां पर कम सिलेक्शन वाले खिलाड़ी को उठाना होता है। तो देखो यहां पर मेरा फेवरेट कौन रह सकता है, तो इस मैच में वैभव अरोड़ा को मैं लेकर फेवरेट बनाऊंगा। उसके बाद इस मैच में वरुण चक्रवर्ती मेरा फेवरेट है, ये दो खिलाड़ी हो गए। पैट कमिंस मेरा फेवरेट रहेगा और उसके बाद यहाँ पे टी नटराजन मेरा, ये चार खिलाड़ी मेरा फेवरेट है। बाकी आप रोटेशन वाइज खिलाड़ियों को अपनी टीम में कंसीडर कर सकते हो। सब कुछ मैंने एक एक करके आपको बता दिया। अब सीधा चलते हैं और देख लेते हैं कौन बॉलर कितने ओवर फेंकने वाला है। फाइनली ये हम देख लेते हैं भाई। तो देखो यहाँ पर कोलकाता की तरफ से कोलकाता की तरफ से मिचेल स्टार्क आपको चार ओवर फेंकता हुआ दिख सकता है इस मैच में। हर्षित राणा भी चार ओवर करता हुआ दिख सकता है। सुनील नारायण आपको चार ओवर करता हुआ दिख सकता है। उसके बाद आंद्रे रसल दो से तीन ओवर करता हुआ दिख सकता है। वरुण चक्रवर्ती भी तीन से चार ओवर करता हुआ दिख सकता है। उसके बाद वैभव अरोड़ा तीन से चार ओवर करता हुआ दिख सकता है। अब यहाँ पे स्टार्टिंग और मिचेल स्टार्क, वैभव अरोड़ा, सुनील नारायण ये करते हुए दिखेंगे। उसके बाद डेथ ओवर रसल और वैभव अरोड़ा, हर्षित राणा, मिचेल स्टार्क ये करते हुए दिखेंगे। इसके अकॉर्डिंग बॉलर्स को इजीली आप अपनी टीम में बड़े शौक से कंसिडर कर सकते हो। अब आ जाते हैं यहाँ पर देख लेते हैं सनराइजर्स हैदराबाद की तरफ से, तो भुवनेश्वर कुमार यहां पर आपको ना चार ओवर फेंकते हुए इस मैच में आपको दिख सकते हैं। वहीं पे बात करें टी नटराजन की, तो ये भी चार ओवर आपको करता हुआ दिख सकता है। पैट कमिंस भी चार ओवर करता हुआ दिख सकता है। उसके बाद आ जाओ यहाँ पे शाहबाज अहमद, भाई शाहबाज अहमद भी आ, एक से दो ओवर जरूरत पड़ने पे फेंक सकता है। जयदेव उनादकट की बात करें तो दो से तीन ओवर कर, करता हुआ दिख सकता है। अभिषेक शर्मा भी फेंक सकता है भाई, एक आध ओवर जरूरत पड़ी तो ऑफ ब्रेक बॉलर है, कहीं ना कहीं विकेट से लेके दे सकता है आपको। नीतीश रेड्डी की बात करें, ये भी जरूरत पड़ने पे तीन से चार ओवर कर सकता है। वहीं पे अब यहाँ पे देखेंगे तो Bhuvneshwar Kumar, Pat Cummins, T Natarajan, Shahbaz Ahmed ये स्टार्टिंग ओवर करते हुए दिखेंगे। Death over Pat Cummins, T Natarajan, Bhuvneshwar Kumar, Nitish Kumar Reddy ये करते हुए आपको नजर आएंगे। चलो आगे बढ़ते हैं और प्लेयर बैटल पे मैचअप मैचअप को हम देख लेते हैं। तो देखो ये मैचअप है ना भाई कोलकाता नाइट राइडर्स की तरफ से है। तो देखो यहाँ पर यहाँ पर आपको बहुत बारीकी से समझना। देखो रहमान गुरबाज को भुवनेश्वर कुमार ने दो बार आउट किया, चार बॉल में, बहुत ही खतरनाक रहेगा भुवनेश्वर कुमार रहमान गुरबाज के लिए। चार बॉल में जीरो रन देकर के दो बार आउट किया हुआ है। उसके बाद टी नटराजन ने एक बार आउट किया हुआ है, दो बॉल में जीरो रन देकर के। अब आ जाओ सुनील नारायण को भुवनेश्वर कुमार ने दो बार आउट किया हुआ तीस बॉलों में। उसके बाद यहाँ पे टी नटराजन ने एक बार आउट किया दो बॉल में। उसके बाद जयदेव उनादकट ने भी तीन बार आउट किया बाईस बॉलों में, ये चीज़ ध्यान में रखना। पेट कमिंस ने एक बार आउट किया हुआ है। तो कहीं ना कहीं भुवनेश्वर कुमार इस मैच में इंपॉर्टेंट रह सकता है, लगातार सबको डोमिनेट कर रहा है। श्रेयस अय्यर की बात करें, श्रेयस अय्यर को मार्को जेनसन तो खेलेगा नहीं, उसके बाद यहाँ पे मार्कंडे भी खेलेगा नहीं, शहबाज अहमद एक बार आउट किया बाद चार बॉल में, उमरान मलिक तो खेलेगा नहीं, जयदेव उनादकट दो बार आउट किया हुआ है पंद्रह बॉल में, तो कहीं ना कहीं जयदेव उनादकट श्रेयस अय्यर के लिए खतरा रह सकता है। टी नटराजन भी आउट किया हुआ अठारह बॉल में एक बार। अब आ जाओ यहाँ पे वेंकटेश अय्यर को मार्को जेनसन तो खेलेगा नहीं, टी नटराजन ने दो बार आउट किया हुआ है सात बॉलों में, तो कहीं वेंकटेश अय्यर के लिए खतरा रह सकता है टी नटराजन, ये चीज ध्यान में रखना। नीतीश राणा को भुवनेश्वर कुमार ने दो बार आउट किया हुआ छत्तीस बॉलों में, ठीक है ना। भुवनेश्वर कुमार लगातार सबको डोमिनेट कर रहा है। पेट कमिंस ने भी एक बार आउट किया, टी नटराजन ने भी तीन बार आउट किया चौवालीस बॉलों में। उसके बाद यहाँ पे आ जाओ, देखो रिंकू सिंह को टी नटराजन ने तीन बार आउट किया भाई चौबीस बॉलों में, खतरा टी नटराजन भी विकेट लेके जा, जा सकता है। देखो भाई एक चीज मैं आपको बता दूं, भुवनेश्वर कुमार और टी नटराजन में से आ, कोई एक ना भाई तीन विकेट लेके जा सकता है, ये चीज ध्यान में रखना। आप तीन विकेट लेके जा सकता है, ये चीज आपको ध्यान में रखना है। टी नटराजन या भुवनेश्वर कुमार, इन दोनों में से कोई एक तीन विकेट लेके जा सकता है। अब देखो यहाँ पर बात करने, आंद्रे रसल को भुवनेश्वर कुमार ने दो बार आउट किया हुआ है चौंतीस बॉलों में, उसके बाद टी नटराजन ने एक बार आउट किया हुआ और मार्कंडे ने दो बार आउट किया हुआ है। तो ये चीज आपने देख लिया, इसके अकॉर्डिंग बॉलर्स को इजीली आप अपनी टीम में कंसिडर करके बैट्समैन को अपनी टीम से बाहर कर सकते हो। अब देखो सनराइजर्स हैदराबाद की तरफ से कोई खास मैचअप यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा नहीं, लेकिन फिर भी हम देख लेते हैं। अभिषेक शर्मा को आंद्रे रसल ने नौ बॉल में दो बार आउट किया हुआ है, तो कहीं ना कहीं आंद्रे रसल का आ, मतलब प्रभाव रहेगा अभिषेक शर्मा के ऊपर। वरुण चक्रवर्ती ने एक बार आउट किया नौ बॉल में, उसके बाद वैभव अरोड़ा ने एक बार आउट किया बीस बॉल में। आ जाते हैं ट्रेविस हेड को मिचेल स्टार्क ने यहाँ पर एक बॉल में दो बॉल में एक बार आउट किया हुआ है। वहीं पे राहुल त्रिपाठी ने आंद्रे रसल को राहुल त्रिपाठी को आंद्रे रसल ने चार बार आउट किया हुआ भाई। आंद्रे रसल ने राहुल त्रिपाठी को चार बार आउट किया हुआ, देख सकते हो इक्कीस बॉलों में, देख सकते हो कहीं ना कहीं डोमिनेट कर सकता है। मुजीबुर रहमान तो खेलेगा नहीं, उसके बाद यहाँ पे ये खेलेगा नहीं। आज मिचेल स्टार्क ने एक बार आउट किया हुआ किसको, नीतीश कुमार रेड्डी को। वहीं पे हेनरिच क्लासेन को आउट किया हुआ एक एक बार है, कोई खास नहीं है। चलो अब हम आगे बढ़ते हैं, आगे बेंच पे बैठे हुए खिलाड़ियों को हम देख लेते हैं। तो देखो यहाँ पर कोलकाता की तरफ से ये सारे खिलाड़ी बेंच पे बैठे हुए हैं, यहाँ से मुझे नहीं लगता कोई खेलेगा। उसके बाद यहाँ भी देख लेते हैं सनराइजर्स हैदराबाद की तरफ से, यहाँ भी मुझे नहीं लगता है कि कोई खेलेगा। अब चलो हम सीधा कहाँ पे चलते हैं, सीधा चलते हैं प्लेइंग इलेवन में, और हम यहाँ पे देख लेते हैं। और नौ फिक्स प्लेयर यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ, जो मेरा यहाँ पर फेवरेट होने वाला है वो कौन से नौ फिक्स प्लेयर है। और यहाँ पर मैं पांच आपको ग्रैंड लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से ऐसे खिलाड़ी बताने वाला हूँ जिसको आप आपने आ, मतलब रोटेट कर लिया ना तो बहुत अच्छे रैंक पे जा सकते हो। देखो यहाँ पर कोलकाता की तरफ से मैं चार खिलाड़ी लेने वाला हूँ। वो चार कौन से खिलाड़ी है? सुनील नारायण को मैं फिक्स करने वाला हूँ, उसके बाद यहाँ पे वेंकटेश अय्यर को मैं फिक्स करने वाला हूँ। आ जाओ इधर आंद्रे रसल को मैं फिक्स करने वाला हूँ, और आ जाओ यहाँ पे आ, देखो यहाँ पे मिचेल स्टार्क को मैं फिक्स करने वाला हूँ। ये चार मेरे फिक्स प्लेयर रहेंगे। उसके बाद देखो यहाँ पर मैं आपको तीन खिलाड़ी ऐसे बता रहा हूँ जो ग्रैंड लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकता है। एक तो यहाँ पे देखो नीतीश राणा, नजर बना के रखना जी एल के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। रिंकू सिंह को भी नजर बना के रखना इस मैच में, ठीक है, नजर बना के रखना इन दोनों खिलाड़ी पे, ठीक है। अब उसके बाद एक खिलाड़ी मैं आपको बताता हूं वो कौन है, वैभव अरोरा, ठीक है। अब आ जाओ यहाँ पे जान लेते हैं। देखो सुनील नारायण को आप सी बी सी बना सकते हो। उसके बाद यहाँ पे हम बात कर लेते हैं तो यहाँ पे वेंकटेश अय्यर के ऊपर एक बार आ, मुझे लगता है कि अगर सेकंड इनिंग में बैटिंग आती है तो वी सी आप बनाने का रिस्क ले सकते हो, वहीं पे आंद्रे रसल के ऊपर ट्राई कर सकते हो, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पे आप मिचेल स्टार्क के ऊपर भी ट्राई कर सकते हो और वरुण चक्रवर्ती के ऊपर भी सी बी सी ट्राई कर सकते हो। आज अब सनराइजर्स हैदराबाद की तरफ से बात कर ले, पांच खिलाड़ी यहाँ से मैं उठाने वाला हूँ, पांच खिलाड़ी मैं लेके जाने वाला हूँ। देखो ट्रैविस हेड मेरा फिक्स रहेगा, उसके बाद अभिषेक शर्मा भी फिक्स रहेगा, उसके बाद आ जाओ यहाँ पर देखो हेनरिच क्लासन फिक्स रहेगा, ये तीन खिलाड़ी हो गए। अब आ जाओ यहाँ पे पेट कमिंस फिक्स रहेगा, उसके बाद इस मैच में भुवनेश्वर कुमार मेरा फिक्स रहेगा। ये पांच ऐसे खिलाड़ी हैं जिनको मैं फिक्स लेके जाने वाला हूँ। अब देखो यहाँ से दो खिलाड़ी मैं ऐसे बताने वाला हूँ जो आपको बहुत ही आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। टी नटराजन ग्रैंड लीग का पॉइंट ऑफ व्यू से जरूर से ट्राई करना। मुझे शक है कि टी नटराजन और भुवनेश्वर कुमार इन दोनों में से कोई एक तीन विकेट लेके जा, जरूर जाएगा, ठीक है ना। अब देखो यहां पर एक खिलाड़ी किसके ऊपर नजर आपको बनाकर रखना है, अब्दुल समद। इस मैच में अब्दुल समद, ठीक है ना, वो भी फर्स्ट इनिंग के लिए। ये दो खिलाड़ी के ऊपर नजर बनाकर रखना है। सी बी सी अब देखो ट्रैविस हेड को सी बी सी बना सकते हो, उसके बाद अभिषेक शर्मा को भी सी बी सी बना सकते हो। अब आ जाओ यहाँ पर नीतीश रेड्डी को भी एक टीम पे ट्राई करना, कब ट्राई करना, जब सेकेंड इनिंग में बैटिंग आए, ठीक है ना। अब आ जाओ आ जाओ यहाँ पे हम बात कर लेते हैं भुवनेश्वर कुमार, भुवनेश्वर कुमार या टी नटराजन, मैं जैसा कि बताया तीन विकेट लेके जाएगा, इन दोनों में से किसी एक को ट्राई कर सकते हो, ठीक है ना। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। अगर पसंद आए तो एक लाइक करके जरूर से जाना। और जैसा कि मैंने बताया आप अपना फेवरेट किसको बना रहे हो, आपका फेवरेट के के आर है या srh है, ज़रूर से कमेंट सेक्शन में लिखना। चलो।